अब उनसे पूछना चीह हमारे को तो दो साल हुए है, पचासी जार का करचा तो खुद छोड़के गई है, दस हजार क्रोड की तो सरकारी लाइबिल्टी खुद छोड़के गई तो 95 जार क्रोड हो गया, तो इसका मतलब जैराम जी को मैंने आप जो है ना जैराम जी स्टेट के लावा हमारा एक कारेकरम था भी और मैंने उस कारेकरम में ये गुशना की कि जितने भी आउट सोर्स के करमचारी है आंगनवाड़ी है आशा वरकर है हमारे जो भी जो भी सरकार में पीड़ेवली में लगे हुए है उनको भी ठाइस तारी को हम सैलरी देंगे ताकि वो भी तेहार अपना धुमदाम से मनाया जाए उसके लावा जो दिव्यांग बच्चे है पहला नॉर्दर इंडिया को कॉलिज जो अच्छा बनाने जा रहे है कंड़ागाट पे बनाने जा रहे हैं सेंटर ओफ एक्सिलेंस क अपनाने जा रहे हैं तो उन बच्चों के प्रोग्राम में मैं आज खुद किया और उन बच्चों से बात की हमारी सरकार के चार केंदर बिंदू है सबसे पहले दिव्यांग बच्चे अनाथ बच्चे विध्वाओं के बच्चे और 14-70 से ऊपर के बजूर इन चारों के ल 50% काम कर चुके अगले बच्चे में और उसमें सुधार करके और अच्छी योजना लाए जाएगी और 70 साल से उपर के बजूर को के लिए हमारे अरंबिक तोर पर मानी है हेल्थ मिनिस्टर साब से चर्चा हुई और जल्दी हम इस योजना को अगले बच्चे में बस्तत कर सरा से संजोली मज़ेगा शॉपिंग करके उठाए स्कीम का फायदा इस त्योहारी सीजन में मात्र एक रुपे में घर ले जाए अपनी पसंदिदा सुजुखी कार इतना ही नहीं गोईल मोटर्स में इन्शानदार कारू पर पाई साथ हजार तक का महा डिसकाउंट तो देर किस बात के आज ही विजट करें अपने नस्दी की गोईल मोटर्स शोरूं को और पाई अपनी पसंदिदा कार पर ऐसा दाप जो पहले कभी रहा था इस त्योहारी सीजन में मात्र एक रुपे में घर ले जाए अपनी पसंदिदा सुजुखी कार इतना ही नहीं गोईल मोटर्स में इंशानदार कारों पर पाई साथ हजार तक का महा डिसकाउंट तो देर किस बात के आज ही विजट करें अपने नस्दी की गोईल मोटर्स शोरूं को और पाई अपनी पसंदिदा कार पर ऐसा दाप जो पहले कभी रहा था